टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम में। आज विश्व, विश्व ओजोन दिवस है। ओजोन के बारे में लोग भले ही ज्यादा ना जानते हो, लेकिन ओजोन हमारे पृथ्वी और पर्यावरण की सुरक्षा कवच का काम करता है और सूरज की पराबैंगनी किरणों से बचाता है, जो एक खतरनाक किरण होती है। इसी विषय पर विस्तार से चर्चा करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर सुशील द्विवेदी मौजूद हैं, जो पर्यावरणविद है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी में।
जी जी नमस्कार।
जैसा कि आप जान रहे हैं, हम ओजोन को लेकर आज चर्चा करने वाले हैं।
जी।
तो सर, मेरा पहला सवाल आपसे है कि ओजोन क्या है और इसके महत्व क्या है?
देखिए, ओजोन एक, एक ऐसा प्रकृति का दिया हुआ बेशकीमती उपहार है। जैसे हमें तमाम उपहार प्राप्त हुए हैं धरती पर, ऐसे ही एक ओजोन एक उपहार के रूप में प्राप्त हुआ है, जो हमें न केवल हमारी आपकी इंसानों की बल्कि पेड़ पौधों और जीव जंतुओं की सुरक्षा करता है, एक प्रकार से छतरी के रूप में काम करता है।
जी।
मैं आपको और सरल भाषा में समझाना चाहूँ, जैसे हम और आप लोग अगर यहाँ पर रह रहे हैं तो आपने देखा होगा कि हमारी आपकी छत है ये जो, अगर ये छत ख़त्म हो जाए, ये छत गायब हो जाए तो क्या होगा?
जी। जी।
सीधे सीधे हम बारिश का शिकार होंगे, सीधे सीधे हम गर्मी और लू के थपेड़े सहेंगे, सर्दियाँ हमें बुरी तरह से प्रभावित करेंगी। तो कुल मिला के ऐसी ही हमारी आपकी एक छतरी जो कि धरती की एक निश्चित ऊंचाई पर पाई जाती है, वो है छतरी मुझे और आपको तमाम प्रकार के हानिकारक प्रभाव जैसे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, पराबैंगनी किरणें हैं, उनके प्रभाव से बचाती है।
जी।
मयूरी जी, ओजोन को समझने के पहले आपको ये जानना पड़ेगा, हम जिस धरती पर रहते हैं इस धरती पर ये, लगभग 17 किलोमीटर तक जो रीजन होता है उसे हम ट्रोपोस्फीयर कहते हैं।
जी।
17 किलोमीटर से लेके 50 किलोमीटर वाला जो रीजन होता है उसे स्ट्रेटोस्फीयर अर्थात समताप मंडल कहते हैं।
जी।
और 50 किलोमीटर से लेके 85 किलोमीटर के बीच का जो रीजन वो मीजोस्फीयर कहलाता है। अब जिस ओजोन की बात कर रहे हैं, आज 16 सितंबर है, तो वो ओजोन एक प्रकार से वो ओजोन की परत है जो समताप मंडल में पाई जाती अर्थात स्ट्रेटोस्फीयर रीजन में पाई जाती है। अब ओजोन को समझने के पहले आपको ये भी जानना पड़ेगा कि एक तरफ ऑक्सीजन आपने देखा होगा प्राणदायक वायु है, लेकिन ओजोन एक ऑक्सीजन का एलोट्रॉप है, अर्थात ऑक्सीजन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है O2 और ओजोन का O3, अर्थात इसमें एक ऑक्सीजन का एटम ज़्यादा होता है। हम सामान्य भाषा में कह सकते हैं कि यह ओजो, ओजोन है जो ये ऑक्सीजन का बड़ा भाई या बड़ी बहन है।
जी।
जी।
सर, ओजोन दिवस मनाने का क्या कारण है?
आ, हम इंसानों ने अपने लाभ के लिए तमाम धरती के जो रिसोर्सेस हैं उनका बुरी तरह से दोहन किया, अपनी सुख सुविधाओं को जुटाया और उस दौर में इस काम को करते हुए हम लोगों ने कुछ ऐसी वातावरण में गैसें छोड़ी जो धरती के समताप मंडल अर्थात स्ट्रेटोस्फीयर में जो ओजोन की परत है उसको धीरे धीरे पतला कर रहा है, जिसको टेक्निकली कहा जाता है ओजोन होल हो रहा है। और इसी चीज़ को लोगों को जागरूक करने के लिए कि कल के दिन ऐसा ना हो कि ओजोन की परत ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, और अगर ओजोन की परत मयूरी जी ख़त्म हो जाएगी,
हाँ, तो सर ये क्या कारण है कि ओजोन की परत खत्म हो रही है और इसकी कैसे हम सुरक्षा कर सकते हैं?
हाँ वही हम बता रहे थे कि ओजोन की अगर परत ख़त्म हो जाएगी तो हम सब इंसानों, जीव जंतुओं, पेड़ पौधों का जीवित रहना एक प्रकार से संभव नहीं रहेगा। हम लोग कुछ ना कुछ समय बाद काल के गाल में समा जाएंगे। अर्थात आपने अभी बताया, उसी क्वेश्चन को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ, क्वेश्चन का अभी उत्तर नहीं हुआ है।
जी जी।
तो कुछ ऐसे रसायन हैं जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जैसे हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, जैसे मिथाइल ब्रोमाइड, ये कुछ हेलोन, ये कुछ ऐसे रसायन हैं जो इंसान ने ईजाद किए प्रशीतलन के लिए, अर्थात रेफ्रिजरेशन के लिए, ठंडापन लाने के लिए। उस दौरान लोगों ने ये सोचा नहीं था कि आगे चल के ये जो हम गैसों को खोज रहे हैं और ये आगे चल के ओजोन को ख़त्म करने के लिए जिम्मेवार ना हो जाएं, क्योंकि इन गैस में एक जब ये गैस वातावरण में रिलीज होती हैं, निकलती हैं, तो इनसे एक क्लोरीन का एक एटम निकलता है, और अगर क्लोरीन बाहर निकलता है और ये क्लोरीन स्ट्रेटोस्फीयर रीजन तक पहुंचा तो एक क्लोरीन का एटम एक लाख ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ देता है। तो ये आप समझ गई होंगी कि chlorofluorocarbon, hydrochlorofluorocarbon, methyl bromide, halons, इनमें कहीं ना कहीं से क्लोरीन है और ये क्लोरीन एक लाख ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ता है। वो ओजोन का मॉलिक्यूल जो लाखों सालों में बनते हैं वो एक चुटकी में टूट जाते हैं। और ये जब ओजोन की परत धीरे धीरे पतली होती जा रही है, और आज की डेट में ऐसा देखा गया कि नॉर्थ अमेरिका के बराबर का एक होल देखा गया है आर्कटिक रीजन में, और ये एक बहुत ही चिंतनीय बात है कि कल के दिन ये होल बढ़ता जा रहा है। तो 50 आधी आबादी, लगभग हम 50 परसेंट के आसपास की आबादी दुनिया की सीधे सीधे ओजोन परत से जुड़े हुए दुष्प्रभावों से झेलने के लिए झेल रही है और आगे और इसका दायरा बढ़ता चला जाएगा।
सर, ओजोन दिवस की शुरुआत कब हुई?
आ, बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए ओजोन दिवस को मनाने के लिए चूँकि समय समय पर पचास के दशक के आसपास 1950 के आसपास तो डॉब्सन स्पेक्ट्रोमीटर का एक ईजाद हुआ था और उसके द्वारा ओजोन के कंसंट्रेशन को नापा जाता है। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी के आसपास देखा गया कि आ, कुछ असामान्य ढंग से ओजोन की परत में कमी देखी गई। जो एंटार्क्टिक रीजन पर जो देखी गई पोल वाले रीजन पर कि ओजोन की परत में ओजोन के कंसंट्रेशन कम हो रहा है और ओजोन की परत पतली होती जा रही।
जी। जी। जी।
फिर 16 जुलाई उन्नीस सौ सतासी को कनाडा की राजधानी मॉन्ट्रियल में, एक सुंदर सा शहर है ये मॉन्ट्रियल, वहाँ पर अलग अलग देशों के नुमाइंदगी जुटे और उन्होंने एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए।
जी।
उस प्रोटोकॉल की शर्तें थी कि 2050 तक आज मतलब 21वीं सदी के जब हम लोग बीच में पहुंचेंगे, हम लोग जो ये ओजोन डिप्लीटिंग सबस्टेंस हैं, चाहे वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो या फिर हेलोन्स हो या हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन हो या मिथाइल ब्रोमाइड, इनके उत्पादन को लगभग आधा कर देंगे और इसके सब्स्टिट्यूट के बारे में सोचेंगे। और आज की डेट में जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर 180 से ज़्यादा देशों ने हस्ताक्षर किए हैं, अर्थात वो इसकी शर्तों से बंधे हुए हैं। आ, दो साल बाद मतलब 16 सितंबर 2000 16 सितंबर उन्नीस सौ नवासी से हर साल पूरी दुनिया में फिर विश्व ओजोन दिवस मनाने के लिए यूनाइटेड नेशन द्वारा पहल की गई और आज हम सब लोग, पूरी दुनिया के लोग इस ओजोन को परत को बचाने के लिए इस विशेष दिन को मना रहे हैं।
जी।
स्कूलों, कॉलेजों और आम व्यक्तियों को, सभी को जागरूक किया जा रहा है कि हमें और आपको अपनी आदतों में बदलाव लाना है, नहीं तो बहुत दिन दूर नहीं जब हमारा आपका जीवन कहीं ना कहीं से खतरे में होगा, हमारी फसलों में पैदावार नहीं होगी, हमारी आपकी स्किन संबंधी बीमारियां होंगी। जब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन मेरी आपकी स्किन पे गिरेगा, गोरी त्वचा वाले लोगों के ज़्यादा प्रभावित होंगे, तो कहीं ना कहीं से स्किन कैंसर या स्किन पर फफोले पड़ेंगे और हमारा आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कहीं से कहीं से प्रभावित हो सकता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता प्रभावित हो सकती है, जीव जंतुओं के जीवन प्रभावित हो सकता है।
जी।
कुल मिला के हम समझ सकते हैं कि ये ओजोन परत एक स्क्रीन की तरह हमें और आपको बचा रही थी और अगर वो पतली होती जा रही है तो सीधे सीधे हम ऐसे प्रतिकूल प्रभावों के लिए तैयार रहें जिसमें कि कैटरेक्ट से लेके और स्किन कैंसर या एलर्जी और स्किन फफोले और क्रॉप यील्ड में अर्थात फसल की उत्पादकता में कमी के लिए हमें आपको तैयार रहना होगा।
जी।
आगे चल के हमें और आपको ऐसी परिस्थितियाँ देखने को मिलेंगी।
जी सर, जैसे ओजोन परत में छेद है तो इसकी खोज और इसके कारण क्या है?
ओजोन परत में जो आपने जो प्रश्न किया है कि ओजोन परत में छेद होने के कारण क्या हैं, एक्चुअली प्रश्न ऐसा होना चाहिए।
हम्म।
तो ओजोन परत में छेद होने के जो कारण हैं वो मैंने अभी आपको बताए थे कि कुछ ऐसे रसायन हैं जो हम और आप लोग रेफ्रिजरेशन में उपयोग करते हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, मिथाइल ब्रोमाइड। अब देखिए, हम और आप लोग अपने आसपास तमाम इन चीज़ों को उपयोग करते हैं। जैसे आपने पुराने फ्रिज देखे होंगे, पुराने एयर कंडीशन देखे होंगे, एसी, उनके कंप्रेसर में ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस पहले भरी जाती थी और आज भी कुछ पुराने आइटम ऐसे घरों में मौजूद हैं।
जी।
ऐसे ही हम और आप लोग पेस्टिसाइड जो कीड़ों को मारने के काम आते हैं, हमारा अन्नदाता उसे खेत में उपयोग करता है, उसमें मिथाइल ब्रोमाइड का इस्तेमाल किया जाता है।
जी।
हम लोग अपने घरों में सुगंध फैलाने के लिए डिओड्रेंट या रूम फ्रेशनर या स्वयं भी सुगंध लेने के लिए डिओड्रेंट का उपयोग करते हैं, उसमें भी कहीं ना कहीं से एरोसोल का उपयोग किया जाता है। रॉकेट कुछ होते हैं, उनमें प्रोपेलेंट के रूप में भी इन केमिकल का उपयोग किया जाता है जो ओजोन परत को नुकसान पहुंचाते हैं। हम और आप लोगों ने देखा होगा कि घर में हमारे पुराने तकिया और पुराने गद्दे जो फोम के बने होते, अर्थात फोम मैट्रेस, उन फोम मैट्रेस को बनाने में ये केमिकल उपयोग होते हैं जो कहीं ना कहीं से ओजोन की परत को प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं। आपने और हमने अक्सर देखा होगा जब हम पार्टियां मनाने जाते हैं या घर में पार्टियां होती तो हम लोग स्टायरोफोम के बर्तन और प्याले या उसके दोने पत्ते लाते हैं, उनके बनाने में भी ओजोन को नुकसान पहुंचाने वाले केमिकल का उपयोग होता है। तो अगर हम और आप लोग सीधी सीधी सी बात है कि अगर इन केमिकल को धीरे धीरे कम करें और अपनी जीवनचर्या को अधिक से अधिक प्रकृति की तरफ जोड़ें तो हम उन सब कारणों से जिनसे ओजोन की परत को नुकसान हो रहा है, हम ओजोन के बचाने में कुछ ना कुछ योगदान तो दे ही पाएंगे।
तो सर, ओजोन को लेकर यूएन क्या प्रयास करना चाह रहा है?
देखिए, यूनाइटेड नेशन आज पूरी दुनिया में अलग-अलग स्थानों पर तमाम सेमिनार हो रहे हैं, बच्चों को जागरूक किया जा रहा है, कॉलेज गोइंग सब जगह एक प्रकार से जागरूकता फैलाई जा रही है, क्योंकि जागरूकता एक ऐसा हथियार होता है कि अगर हम व्यक्ति को जागरूक कर दें तो वो व्यक्ति जब ये जानेगा कि मेरा आपका जीवन सीधे-सीधे इस चीज़ से प्रभावित होने जा रहा है, तो निश्चित ही वो कुछ ऐसे कदम उठाएगा, अपनी जीवन शैली बदलेगा।
आमतौर पे हम और आप लोग सोचते हैं ऐसे कानून बनाए जाएं, ऐसी योजनाएं लाई जाएं, लेकिन ऐसे कानून और योजनाओं का तब तक सफल होना मुझे तो प्रतीत नहीं हो रहा जब तक आम व्यक्ति जागरूक ना हो। और इसी क्रम में आपके चैनल के द्वारा ये शानदार पहल की जा रही है। ऐसे हजारों लाखों स्थानों पर अलग-अलग ढंग से लोगों को जागरूक किया जा रहा है। यूनाइटेड नेशन हर साल एक निश्चित नारे और थीम के अंतर्गत इसके पूरी साल कार्यक्रम आयोजित करता है और आज से ये फिर से शुरुआत हो गई और अगले 16 सितंबर तक चलता रहेगा। और इसमें स्कूलों कॉलेजों में पेंटिंग के माध्यम से, स्किट प्लेइंग के माध्यम से, स्लोगन राइटिंग के माध्यम से, प्रेजेंटेशन के माध्यम से, ऐसे राइटिंग के माध्यम से ये अलग-अलग ढंग से लोगों को जागरूक किया जा रहा है।
सर, आप एक पर्यावरणविद हैं, तो इस विषय पर आपकी क्या राय है?
देखिए, मैं और आप ये धरती को अगर अच्छा बेहतरीन देखना चाहते, मैं और आप अगर अपनी इस धरती को एक अच्छी धरती देना चाहते, हरी भरी, जिसमें खूब सारे संसाधन हो, अगली पीढ़ी को, जो आने वाली पीढ़ी है, तो मुझे और आपको कुछ निगोशिएशन करने पड़ेंगे, मुझे और आपको अपनी जीवनचर्या बदलनी पड़ेगी और उनमें थोड़ा सा हमें और आपको कष्ट उठाना पड़ सकता है, लेकिन ये कष्ट हमें और आपको लंबे दौर तक जीने में बुरी बहुत मदद करेंगे। तो उन चीज़ों के अंतर्गत हमें कहीं ना कहीं से अपने जीवन में ऐसे सबस्टेंस जो ओजोन डिप्लीटिंग सबस्टेंस हैं उनको टाटा बाय बाय कहना पड़ेगा। और जो सबस्टेंस जैसे पुरानी जीवनचर्या थी, हम लोग पत्तलों में पत्तों से या इस प्रकार के जो भी केले के पत्ते पर खाना खाते थे, अब हमें प्रकृति की तरफ आना पड़ेगा। कुल मिला के आप समझ पा रही होंगी, हमें ज़्यादा से ज़्यादा नेचर फ्रेंडली बनना पड़ेगा।
जी।
हमें ऐसे पुराने एयर कंडीशन और फ्रिज को अगर हम अगर स्क्रैप को भेज रहे हैं या उसको अपने कबाड़ी को भेज रहे हैं, बेच रहे हैं, तो उसमें से सुनिश्चित करेंगे कि कंप्रेसर को अलग कर दें, क्योंकि कंप्रेसर को जब गलत ढंग से हटाया जाएगा तो उसमें से पुराने समय से जो भरी हुई है क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस, ये जाके एटमॉस्फेयर में क्लोरीन गैस रिलीज करेंगी। और मैंने जैसा कि बताया था, एक क्लोरीन एटम एक लाख किलो, एक वो क्लोरीन एटम एक लाख ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ता है।
जी।
ऐसे ही हम मिथाइल ब्रोमाइड जो कि कीटनाशकों के रूप में उपयोग होता है, और आज की डेट में अगर हम तो कहेंगे कि ऑर्गेनिक फार्मिंग की जाए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रकृति हितैषी खेती की जाए, अन्नदाताओं से ये अपील है। तो और एरोसॉल, रूम फ्रेशनर या इस प्रकार के, या फायर एक्सटिंग्विशर जो आग बुझाने वाले अग्निशामक यंत्र होते हैं, उनमें ये केमिकल उपयोग होते हैं, तो उनको से दूरी बनाई जाए। स्टायरोफोम के बर्तन, प्याले और मैट्रेस, ये गद्दे फोम वाले, इनको टाटा बाय बाय कहा जाए। और अधिक से अधिक हमें प्रकृति हितैषी जीवन जीने की एक अपनी पहल करनी पड़ेगी।
जी सर, तो आप प्राइम टीवी के माध्यम से हमारे दर्शकों को इस विषय पर क्या कहना चाहेंगे?
आ, मेरी आपसे सबसे अपील है कि अगर आप अपनी धरती को हरा भरा देखना चाहते हैं तो आपको कुछ गुड ग्रीन डीड्स अपनानी पड़ेंगी। अपने आसपास खूब सारे पेड़ लगाइए, खूब सारे सकारात्मक अच्छे मैसेज भेजिए, लोगों को जागरूक करिए कि वो चेंज मेकर बने। इस धरती को बचाने के लिए आप ही आगे आ सकते हैं, क्योंकि आपकी अपनी धरती है। और इस पूरी मुहिम में चाहे वो इंटरनेशनल ओजोन डे हो, चाहे इंटरनेशनल वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे या फिर दूसरे अन्य दिवस, उस सब में प्राइम टीवी जो भी पर्यावरण से संबंधित जो आपके अवेयरनेस के कार्यक्रम करती है उसमें आप शामिल हों और प्राइम टीवी का हाथ मजबूत करें, जिससे कि इस धरती को रहने योग्य बनाया जा सके, आगे आने वाली पीढ़ी को हम एक अच्छी हरी भरी खुशहाल धरती दे पाएँ।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारियों के लिए।
धन्यवाद।
तो ये पर्यावरणविद डॉक्टर सुशील द्विवेदी थे जिन्होंने ओजोन को लेकर तमाम जानकारियां दी। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम।